Hello everyone, welcome to my channel wheel of fortune 1111। मैं हूं आप सबकी tarot card reader PURBA GHOSH। कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे हो गाइस। सो आज की जो रीडिंग होने वाली है बहुत ही ज़्यादा स्पेशल रीडिंग होने वाली है, because आज हम देखने वाले हैं कि आपके जो LIFE PARTNER हैं, आपके जो SOULMATE हैं, उनकी हायर सेल्फ की तरफ से आपके लिए LOVE LETTER। तो ये जो आपके SOULMATE हैं, ये हो सकता है कि आपके लाइफ में ऑलरेडी मौजूद हो, आप उन्हें पहचानते हो, प्रेजेंट है वो आपकी ज़िंदगी में, या फिर कोई फ्यूचर का इंसान भी हो सकता है जिनसे आप फिज़िकली अभी तक मिले नहीं हो और उन्हें आप अभी फिज़िकल लेवल पर पहचानते नहीं हो। सो पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पर कोई भी हो सकती है। तो हम वही देखेंगे कि आपके जो LIFE PARTNER है, आपके जो SOULMATE हैं, उनके हायर सेल्फ से आपके लिए क्या मैसेजेस हैं, वो क्या LOVE LETTER आपको देना चाहते हैं। ओके, सो आज आपको अपने नेम का फर्स्ट लेटर चूज़ करना है, यानी कि आपको अपने नाम का पहला अक्षर चूज़ करना है। ओके, अब यहाँ पर आप अपने ऑफिशियल नेम का फर्स्ट लेटर चूज़ कर सकते हैं या फिर आप अपने निकनेम का भी फर्स्ट लेटर चूज़ कर सकते हैं। ओके, बट एक्यूरेसी ज़्यादातर आपके ऑफिशियल नेम के फर्स्ट लेटर चूज़ करने पे आने के चांसेस ज़्यादा बने रहेंगे, because वो वाला नेम जो है वो आपके हर एक जगह में यूज़ होता है। ओके, सो या और निकनेम्स तो कोई भी रख देता है, ठीक है, और एक इंसान के सेवरल निकनेम्स हो सकते हैं, बट एक इंसान का ऑफिशियल नेम हमेशा एक ही होता है। ओके, सो चलिए देख लेते हैं। तो अगर आपके नेम का फर्स्ट लेटर ए से एम के बीच में आता है तो आपको इस ब्लू एनवेलप को चूज़ करना है। ओके, और अगर आपके नेम का फर्स्ट लेटर एन से जेड के बीच में आता है तो आपको ये पर्पल एनवेलप को चूज़ करना है। Okay, so this is for A to M and this is for N to Z. So ये एक टाइमलेस रीडिंग है, ये एक general reading है और ये जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, आप सबके लिए है, आप सब देख सकते हो। ओके, बाकी डिटेल्स के लिए energise stones, crystals, gemstones के लिए, ऑनलाइन Tarot क्लासेस के लिए आप मुझे गिवन व्हाट्सएप नंबर पर, इंस्टा आईडीज़ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। और बहुत जल्द पेड रीडिंग्स भी मैं शुरू करने वाली हूँ, फिर से जो अपॉइंटमेंट बुकिंग्स है वो रीओपन होने वाली है, तो मैं इन्फॉर्म कर दूंगी। ओके, बहुत जल्दी ओपन होने वाली है फिर से, because आप लोगों के बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रहे हैं गाइस, ट्रस्ट मी, मुझे बहुत ज़्यादा डीएम्स आते हैं, कमेंट्स भी आते हैं कि अब मैं इसे रीओपन करूँ, मैं फिर से पर्सनल रीडिंग्स लूँ, तो आई विल स्टार्ट. ओके, और मैं बहुत जल्द स्टार्ट करूँगी। सो या I will inform you all. So चलिए बिना किसी देरी के हम स्टार्ट कर लेते हैं आज की रीडिंग और देख लेते हैं कि आपके SOULMATE का चैनल LOVE LETTER आपके लिए क्या है, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं।
Hello pile number one, अगर आपके नेम का फर्स्ट लेटर ए से एम के बीच में आता है और आपने इस ब्लू एनवेलप को चूज़ किया है तो देख लेंगे कि आपके जो सोलमेट LIFE PARTNER हैं उनके हायर सेल्फ से आपके लिए क्या LOVE LETTER है। अब ये SOULMATE आपके लाइफ में हो सकता है ऑलरेडी मौजूद हैं, आप उन्हें जानते हो, या फिर हो सकता है कि कोई ब्रांड न्यू इंसान है। तो बेसिकली हम उनके हायर सेल्फ की तरफ से आपके लिए मैसेजेस और LOVE LETTER देखने वाले हैं। सो ये एक टाइमलेस रीडिंग है, जब भी आप देखेंगे आपके लिए एप्लीकेबल होगा। ये एक general reading है और ये आ, आप सबके लिए है, चाहे आप किसी भी कल्चर से हो, चाहे आप किसी भी जेंडर से हो, ठीक है, डजेंट मैटर, आप सबके लिए है। तो चलिए देख लेते हैं बाकी डिटेल्स के लिए, एनर्जी एंड स्टोन्स क्रिस्टल्स के लिए, Tarot क्लासेस के लिए आप मुझे गिवन व्हाट्सअप नंबर पर, इंस्टा आईडीज़ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। ओके, सो ये पूरी तरीके से एक चैनल्ड LOVE LETTER है। ओके गाइस, आप लोगों को पता होगा चैनल्ड LOVE LETTER के का मतलब क्या होता है। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हम लेटर देख लेंगे। ओके, सो मैं यहाँ पर इसे ओपन कर लेती हूँ। ओके, ओपन कर लेते हैं and then let's see. Wow, okay, so देख लेते हैं कि इस लेटर में क्या लिखा हुआ है, क्या कहना चाहते हैं आपके SOULMATE। सो मैं स्टार्ट कर रही हूँ। My love, we are inseparable, we are still together even after so many hurdles, and I am glad that you never got fed up of me. You already know how much I love you and can do anything for you. I still remember every little detail about you and our connection and cherish those moments. I don't know why I'm not able to recognize the real you this time. I feel like you are still away from me this life, and I am trapped in an illusion where I can't feel or perceive things which are really needed. You are always in my mind, mesmerized by your beauty and fragrance. You were, you are, and you will be the one for me, my lover, my companion, my guide, my pillar, my peace. Two bodies, but one soul. Your achiever.
सो ये आपके SOULMATE की तरफ से आपके लिए LOVE LETTER है। इसे मैं हिंदी में भी ट्रांसलेट कर देती हूँ या एक्सप्लेन कर देती हूँ। ओके, सो यहाँ पर आपके SOULMATE आपको बताना चाहते हैं कि वो कभी भी आपसे जुदा नहीं हो सकते या फिर आप दोनों को कोई जुदा नहीं कर सकता। आप दोनों हमेशा साथ हो प्रॉब्लम्स के बावजूद भी। तो यहाँ पर चांसेस बनते हैं कि हो सकता है कि आप अपने SOULMATE को जानते हो या फिर ये आपके लाइफ में ऑलरेडी रह रह चुके हैं, या तो पास्ट में थे या प्रेजेंट में है अभी, कुछ लोगों के लिए, सबके लिए नहीं। और ये आप दोनों का पास्ट लाइफ कनेक्शन भी हो सकता है, जहाँ पर पिछले जन्म में हो सकता है कि आप दोनों साथ थे बट आप लोगों की रिलेशनशिप की कंप्लीशन नहीं हो पाई थी या बहुत लाइफ में स्ट्रगल्स थे। ओके, सो ये दो मेजर पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है अगर आप अभी तक जानते नहीं हो तब भी, ठीक है। तो या तो पास्ट लाइफ कनेक्शन है या फिर ये इंसान को आप ऑलरेडी इस लाइफ टाइम में पहचानते हो, इनके साथ आपने डील कर लिया है या कर रहे हो, ठीक है। आ, और ये आपको बताना चाहते हैं कि इन्हें ऐसा लगता है कि आप इतने प्रॉब्लम्स के बाद भी आपने कभी इनका साथ नहीं छोड़ा। ओके, क्योंकि सोल एक ऐसी चीज़ है जिसे सब कुछ पहले से पता होता है। तो अगर पास्ट लाइफ कनेक्शन भी है तो भले ही उस इंसान के माइंड में वो चीज़ क्लिक ना करे, लेकिन उसके सोल को सब पता होता है। ओके, सो आपके SOULMATE आपसे कह रहे हैं कि उन्हें हर एक बात याद है आपके बारे में और आपके रिश्ते के बारे में, और वो मेमोरीज़ को बहुत याद करते रहते हैं, उन्हें बार बार याद आते रहते हैं वो मेमोरीज़ सपनों के तौर पर, ठीक है, या फिर ऐसे ही वो सोचते रहते हैं। तो अगर अभी आपको लगता है कि नहीं आप सिंगल हो, आप किसी से भी डील नहीं कर रहे हो या फिर आपने नहीं किया है पास्ट में, तो ये आपका पास्ट लाइफ कनेक्शन हो सकता है। हो सकता है कि आपके SOULMATE को आ, अपने पास्ट लाइफ की कुछ चीज़ें याद आती हैं या कुछ उन्हें महसूस होता है, ठीक है, आपसे रिलेटेड, ऐसे चांसेस यहाँ पर डेफिनेटली है। आपके SOULMATE आपसे ये भी कह रहे हैं कि उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि इस बार वो आपको समझ क्यों नहीं पा रहे, आपको पहचान क्यों नहीं पा रहे हैं। तो हो सकता है कि ये इंसान दूसरे लोगों में आपको ढूंढ रहे हैं या फिर आपको ढूंढ रहे हैं लेकिन आप उन्हें मिल नहीं रहे हो, या फिर वो आपको समझ नहीं पा रहे हैं। उनका सोल तो आपको पहचानता है लेकिन वो आपको पहचान नहीं पा रहे हैं, ठीक है। वो आपसे ये भी कह रहे हैं कि उन्हें अभी भी ऐसा लगता है कि आप उनसे अभी भी दूर हैं इस लाइफ टाइम में, और वो एक इस तरीके के एक जाल में फंसे हुए हैं जहाँ पर ये चीज़ों को समझ नहीं पा रहे हैं जिस चीज़ों को उन्हें समझने की ज़रूरत है। आपके SOULMATE आपसे कहना चाहते हैं कि आप उनके दिलो दिमाग में हमेशा रहते हो और वो आपकी ब्यूटी से बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड हैं, ठीक है, या आपको बहुत ज़्यादा एडमायर करते हैं वो। और वो आपको ये भी बता रहे हैं कि आप उनके लिए पहले भी थे, अब भी हो और हमेशा रहोगे। आप उनके सच्चे दोस्त हो, आप उनके लवर हो, ठीक है, आप उनके गुरु की तरह भी हो जहाँ पर आपने उन्हें गाइड किया है, आप उनके पिलर हो और आप उनके शांति हो। उन्हें ऐसा लगता है कि दो शरीर ज़रूर है लेकिन आत्मा जो है वो एक ही है। और यहाँ पर लिखा है योर अचीवर। तो हो सकता है कि आपकी वजह से इस पर्सन ने लाइफ में बहुत कुछ अचीव किया हो, या फिर सिर्फ आपके लिए ये पर्सन जो है लाइफ में मेहनत कर रहे हों, हसल कर रहे हों, ताकि ये लाइफ में कुछ अच्छा करें, सक्सेसफुल बने। ओके, सो यहाँ पर बहुत क्लियर मैसेजेस मुझे नज़र आ रही है गाइस कि हो सकता है कि इस पर्सन से आप ऑलरेडी डील कर चुके हो, कभी आपके लवर थे, क्रश थे या कोई थे, और इन्होंने हो सकता है आपको रिजेक्ट किया, या फिर इनके साथ आपकी चीज़ें कंटिन्यू नहीं हो पाई, या फिर अभी सेपरेशन है, नो कॉन्टैक्ट है, ऐसा सिचुएशन एक हो सकता है। या फिर हो सकता है कि भले आप जानो या ना जानो इन्हें, लेकिन एक पास्ट लाइफ कनेक्शन हो सकता है, ठीक है, जहाँ पर वो इस लाइफ टाइम में भी आपको ढूंढते हैं लेकिन दूसरे लोगों में ढूंढ रहे हैं, अभी तक वो आपको ढूंढ नहीं पाए हैं, आपको समझ नहीं पाए हैं, और उन्हें भी समझ में नहीं आ रहा है कि आपको कैसे अपने करीब लाए या फिर कैसे आपको ढूंढे इस लाइफ टाइम में, ठीक है। यस, और कुछ लोगों के लिए आपके सीक्रेट एडमायरर हो सकते हैं, मतलब ये आपको जानते तो हैं लेकिन अभी तक आ, कुछ समझ नहीं पाए हैं वो, ठीक है। हो सकता है आपको बहुत पसंद करते हैं, आपको आ, आपको इन्होंने दे, देखा हुआ है, ठीक है, आप, आपको बहुत ज़्यादा प्रेस करते हैं, एडमायर करते हैं, बट स्टिल अभी वो चीज़ जो है ना अपने इमोशंस को, अपने इंट्यूशन को, अपने सोल को फील नहीं कर पाए हैं। ओके, तो ये यहाँ पर उनकी तरफ से आपके लिए LOVE LETTER था। ओके, सो यहाँ पर मैं कुछ प्लेसमेंट्स के बारे में बात करूँगी, ठीक है, तो इससे आपको और भी ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। तो ये जो इंसान है इनके चार्ट में सैटर्न बहुत प्रोमिनेंट हो सकता है, या फिर आपके फिफ्थ या सेवेंथ हाउस में सैटर्न हो सकता है, ठीक है, आपके बर्थ चार्ट में, ठीक है, या तो लग्न चार्ट में या फिर नवांशा चार्ट में चांसेस हैं, सबके लिए नहीं बोलूँगी लेकिन हाँ चांसेस हैं कि फिफ्थ हाउस में या सेवेंथ हाउस में सैटर्न या फिर वीनस हो आपका, ठीक है, या फिर दोनों कंजंक्ट में हो, ये भी चांसेस हैं। ये जो इंसान है ये इंसान सजिटेरियस राइजिंग हो सकते हैं, ठीक है, या लियो राइजिंग हो सकते हैं, दोनों में से कोई एक एक्सेंडेड साइन इस पर्सन का हो सकता है मेजोरिटी लोगों के लिए, ठीक है। लीब्रा इनकी सन या मून साइन में से हो सकती है। ओके, बहुत ज़्यादा इमोशंस जो है ये इंसान कैरी करते हैं अपने साथ, इमोशनल इमोशनल बीइंग है। ओके, और इनके फोर्थ या सेकेंड हाउस में मून हो सकता है। ओके, या आप आपका हो सकता है, ठीक है, आपके फोर्थ हाउस में भी मून हो सकता है। ओके, और ये इंसान एक ऑथर हो सकते हैं, राइटर हो सकते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा क्रिएटिव पर्सनालिटी है ये इंसान, बहुत ज़्यादा गुड लुकिंग होंगे, ठीक है, बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल, बहुत ज़्यादा हैंडसम ये इंसान होंगे अपीयरेंस के तौर पे अगर बात करूँ। ये इंसान सोशल वर्क करते होंगे, ठीक है, और communication field, medical field and spiritual field, ये थ्री मेजर फील्ड्स हैं जहाँ से ये इंसान बिलोंग कर सकते हैं प्रोफेशनली, ठीक है। और ये इंसान प्लेयर हो सकते हैं, player in the sense sportsman या स्पोर्ट्स वुमेन हो सकते हैं, या फिर किसी एक पर्टिकुलर गेम में, पर्टिकुलर स्पोर्ट में ये पर्सन बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पर मैंने कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में आपसे बात करी जो आपके SOULMATE के अंदर होंगी या फिर आपके अंदर भी हो सकती है कुछ कुछ चीज़ें। ओके, तो चलिए और भी कार्ड्स हम देख लेते हैं।
Okay, we have acceptance is the key to inner peace. At times we must accept things as they are. There is no point trying to change that which is beyond our control. So देखिए यहाँ पर चांसेस हैं कि आप अपने SOULMATE से मिल तो चुके हैं या जानते हैं, ठीक है, बट एक्सेप्टेंस नहीं है एक दूसरे को लेकर, या फिर वन साइडेड हो सकता है चीज़ें, या फिर हो सकता है रिजेक्शन का सिचुएशन बना हुआ है आप दोनों के बीच में, जहाँ पर आपके पर्सन के पर्सन को आपका बिहेवियर नहीं पसंद या वाइस वर्सा, या फिर ऐसा हो सकता है कि अगर आप दोनों भी मिले नहीं हो, आपको लगता है कि नहीं आपके लाइफ में कोई SOULMATE है ही नहीं, तो चांसेस आर देयर कि वो आपके जो रियल SOULMATE है वो जहाँ पे एग्जिस्ट कर रहे हैं वो अपने सिचुएशन को एक्सेप्ट नहीं कर रहे, रियलिटी को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, चीज़ों को कंट्रोल कर रहे हैं, और सेम आप भी कर रहे हो। बहुत सारी चीज़ों को आप ज़बरदस्ती जो है कंट्रोल कर रहे हो, बहुत सारी चीज़ों को आप ज़बरदस्ती जो है ना चेंज करना चाह रहे हो, रियलिटी को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो, खुद भी इल्यूजन में स्टक हुए हो। तो ये कुछ चीज़ें डेफिनेटली यहाँ पर, अ, पॉसिबिलिटीज़ मुझे नज़र आ रही है, ठीक है, क्योंकि हमेशा SOULMATE ऐसा इंसान नहीं होता जिसके साथ आप अमेजिंग फील करो, बहुत लवी डबी फील करो, रोमांटिक फील करो कॉन्स्टेंटली, ठीक है। हर, हर एक लोगों के, अ, SOULMATE रिलेशनशिप्स, अ, जो है वो अलग-अलग हो सकती हैं। Okay, twin flames, your passion ignites. तो ये आपके ट्विन भी हो सकते हैं, ये आपके LIFE PARTNER मुझे डेफिनेटली नज़र आ रहा है। पास्ट लाइफ कनेक्शन बहुत उभर कर यहाँ पर आ रहा है, तो ये इंसान आपके ट्विन फ्लेम है, SOULMATE हो सकते हैं कुछ लोगों के लिए हायर लेवल के, कुछ लोगों के लिए ट्विन फ्लेम भी हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ट्विन फ्लेम अगर आप हैं तो वो ही सिर्फ आपके हैं, ठीक है, फिर उसके अलावा कोई SOULMATE वगैरह वगैरह होते ही नहीं है, उसे आप क्रिएट करते हो आराम से, ठीक है। तो इस तरीके की एनर्जी यहाँ पर है, ठीक है। तो ये इंसान आपके, अ, LIFE PARTNER ही मुझे बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं, भले ही अब तक आपके लाइफ में एंटर इन्होंने किया हो या नहीं किया हो। सो गाइस ये थी आप लोग की रीडिंग। आई होप आपको पसंद आया। अगर पसंद आए तो please do like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए bye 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 one. Hello pile number 2, अगर आपके नेम का फर्स्ट लेटर एन से जेड के बीच में शुरू होता है और आपने इस पर्पल एनवेलप को चूज़ किया है तो देख लेंगे कि आपके SOULMATE के, आपके LIFE PARTNER के हायर सेल्फ से आपके लिए क्या LOVE LETTER है। ये एक चैनल LOVE LETTER है, ओके। तो ये SOULMATE जो हो सकता है, हो सकता है आपकी लाइफ में ऑलरेडी मौजूद है, आप उन्हें जानते हो, या फिर हो सकता है कि कोई, अ, फ्यूचर से है, ठीक है। तो उनके ही हम हायर सेल्फ से बेसिकली सब देखेंगे कि वो आपसे क्या एक्सप्रेस करना चाहते हैं, क्या, क्या LOVE LETTER है आपके लिए उनका, ओके। सो एक timeless reading है, general reading है, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, आप सबके लिए है, आप सब देख सकते हैं, ओके। और एनर्जाइज स्टोन्स क्रिस्टल्स के लिए, Tarot क्लासेस के एनरोलमेंट के लिए आप मुझे गिवन व्हाट्सएप नंबर पर, इंस्टा आईडीज़ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। Tarot क्लासेस जो हैं अभी ऑनलाइन है, ठीक है, तो ऑनलाइन Tarot क्लासेस के लिए डेफिनेटली आप मुझे रीच आउट कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं गाइस, सबसे पहले लेटर देखेंगे, फिर कार्ड्स की मदद से भी देखेंगे, ओके। तो इसे मैं ओपन कर लेती हूँ। जब तक मैं ओपन कर रही हूँ प्लीज़ बी पॉजिटिव, ओके।
तो ये आपके LIFE PARTNER की तरफ से भी है। ओके, सो, uh, कहीं ना कहीं, uh, मुझे यहाँ पर फ्यूचर स्पाउस की भी वाइब्स बहुत ज़्यादा आ रही है, ठीक है। So yes, so let's see, open कर लेती हूँ मैं। ओके, सो एक चैनल LOVE LETTER है गाइज। सो चलिए पढ़ लेते हैं। ओके, और मैं अच्छे से एक्सप्लेन भी कर दूँगी आपको। सो या स्टार्ट करते हैं। My little warrior, take a deep breath, close your eyes and feel my love for you. Do you still think that you are alone in life? I'm always with you, my precious. So don't be upset about anything. Our connection is written in the stars, and this fate cannot be changed, even if you want to. Understand? I'm searching for you day and night, but see, you are very much happy continuing this hide and seek. I'm gonna catch you soon and gonna make you mine forever. I'm going to fulfill your each and every wish. We have a work and soul purpose together, and it's a sweet reminder letter for you so that you don't forget your responsibilities and morals of life. We are just made for each other, and soon the wait will be over for both of us. I love you so much, and, uh, you don't even know. I love you so much you don't even know. Miss you every time, but still I feel you are always with me. Am I right? Your life. <laughs> Wow, this is such a sweet love letter I have ever read. Wow. So guys, इसे मैं हिंदी में एक्सप्लेन कर देती हूँ। सबसे पहले आपके SOULMATE आपको एक वॉरियर की तरह समझते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि आप लाइफ में कुछ भी हासिल कर सकते हैं, आप बहुत ज़्यादा करेजियस इंसान हैं, ओके, और आप सेल्फ मेड इंसान हैं और आपने हमेशा हिम्मत बनाकर रखी है, भले ही कैसा भी सिचुएशन रहा हो, ओके, बहुत पहले से। तो आपके SOULMATE को ऐसा फील होते रहता है कि आप ज़िंदगी में बहुत टेंशन लेते हो, ओके, और हमेशा जो है किसी ना किसी सोच में जो है बिजी रहते हो, पड़े रहते हो। तो आपके SOULMATE चाहते हैं कि आप कुछ वक्त के लिए अपने अंदर शांति लाएं, कुछ वक्त के लिए रिलैक्स करें, कुछ वक्त के लिए उन्हें महसूस करें और उसके बाद सोचें कि क्या आप सच में इस जीवन में अकेले हैं, क्या सच में आपको कोई समझने वाला नहीं। अगर रिलैक्स करने के बाद और उनके बारे में सोचने के बाद भी आपको ऐसा महसूस हो तो आपके SOULMATE आपको बताना चाहते हैं कि वो आपके हमेशा साथ, साथ हैं, भले आपको वो चीज़ महसूस हो या ना हो, आप उनके लिए बहुत प्रीशियस हैं और वो नहीं चाहते कि आप किसी भी वजह के लिए दुखी हो।
वो आपको बताना चाहते हैं कि आप दोनों डेस्टिन्ड हो एक दूसरे के लिए और आप दोनों का रिश्ता ऑलरेडी लिखा गया है कि आपका रिश्ता, आपकी लव स्टोरी कैसे होने वाली है। ईश्वर ने आप दोनों की कहानी को लिखा हुआ है और ये जो फेट है आप दोनों का, यानी कि ये जो भाग्य है आप दोनों का, इसे कोई भी नहीं बदल सकता। अगर आप चाहोगे भी बदलना तो भी आप नहीं बदल सकते। ओके, और मुझे लगता है कि आपके जो SOULMATE है उन्हें क्वेश्चन कर करके चीज़ों को समझाना बहुत पसंद है। ओके, उन्हें पहले चीज़ों को एक्सप्लेन करना और उसके बाद क्वेश्चन करके आपसे आंसर मांगने की आदत डेफिनेटली है। अगर आप मिले नहीं हो अभी तक, नहीं जानते हो, तो ये चीज़ आप बाद में जाकर रियलाइज़ करोगे कि आपके SOULMATE को इस तरीके की कम्युनिकेशन करने की आदत है। वो आपको बताना चाहते हैं कि वो आपको दिन रात ढूंढते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि वो आप उन्हें मिल ही नहीं रहे हो, वो कितनी कोशिश कर रहे हैं आपको ढूंढने की, बट आप जो है हमेशा छुपन छुपाई खेलते रहते हो, यानी कि आप जो है हमेशा गायब हो जाते हो या फिर आ, ये किसी रास्ते में आपको ढूंढते हो तो आप दूसरे रास्ते चले जाते हो। तो यहाँ पे कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप अभी अपने SOULMATE से नहीं मिले हो, आप अभी अपने LIFE PARTNER से नहीं मिले हो, लेकिन बहुत जल्द हो सकता है कि आप मिलने वाले हो, इनके साथ आपकी जो है मुलाकात होने वाली है। ठीक है, बहुत ज़्यादा सेरेंडिपिटी तरीके से मुझे यहाँ पर एनर्जी आ रही है। ओके, और आपके SOULMATE को बताना चाहते हैं कि आपको बहुत जल्द वो पकड़ लेंगे, भले ही आप कितने भी छुपने की कोशिश करो, और वो आपको जल्द से जल्द अपना भी बना लेंगे और आपकी हर एक मनोकामनाओं को वो पूरा करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। वो आपको ये भी याद दिलाना चाहते हैं कि आप दोनों का साथ में एक सोल पर्पस है, यानी कि आप दोनों का साथ में धर्म का कार्य है जो आप दोनों को मिलके करना है मिलने के बाद। इसलिए वो आपको याद दिलाना चाहते हैं कि जिस जिस वक्त भी आपको अकेला महसूस हो या फिर आपको लगे कि आपको सब कुछ अकेले ही हासिल करना होगा ज़िंदगी में, तो आप गलत हैं, क्योंकि इस इंसान के साथ ही आपको बहुत कुछ लाइफ में अचीव करना है और आप दोनों मिलोगे ज़रूर। ठीक है, तो आपके SOULMATE चाहते हैं कि आप अपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और अपनी ज़िंदगी के मोरल्स को कभी ना भूलें, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि आप बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, ओके, हिंदी में मुझे वर्ड नहीं मिल रहा गाइस, बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल, नॉट ट्रेडिशनल बट जो अपने एथिक्स एंड मोरल्स को बहुत ज़्यादा वैल्यू करने वाला, फॉलो करने वाला इंसान है। तो वो चाहते हैं कि आप अपने इन दायित्वों को और मोरल्स को कभी ना भूलें, भले ही कैसा भी सिचुएशन हो, भले ही आपको कितना ही पेन क्यों ना मिले। ठीक है, अपने अंदर स्ट्रांग ज़रूर रहें। और आपको बताना चाहते हैं कि आप दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हों और बहुत जल्द आप दोनों का ये जो वेट है, जो पेशेंस है, वो ख़त्म हो जाएगा। वो आपसे बहुत प्यार करते हैं जितना आपको अंदाज़ा तक नहीं है। ठीक है, अभी अगर मिले भी नहीं हो गाइस तो मुझे यहाँ चांसेस दिख रहे हैं कि आपके SOULMATE आपको ढूंढ रहे हैं। ठीक है, भले वो आपको नहीं जानते हैं बट आप आपको ही ढूंढ रहे हैं। ठीक है, ये एनर्जी है, आपको हर वक्त मिस करते रहते हैं, सोचते रहते हैं कि आप कहाँ होगे, कैसे दिखते होगे, क्या नेम होगा आपका, ठीक है, सब कुछ। और उन्हें हमेशा महसूस होता है कि वो आपको आपको साथ लिए ही चल रहे हैं अपनी ज़िंदगी में। ठीक है, भले ही फिजिकली आपका प्रेजेंस ना हो, लेकिन उन्हें ऐसा लगता है कि आप आपकी याद या फिर आप जो हैं उनके साथ जो है लाइफ में कंटिन्यू कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर लिखा है योर लाइफ, यानी कि हो सकता है कि आपके जो SOULMATE है वो आपकी ज़िंदगी है या ज़िंदगी बनेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप इन्हें जानते हो, बट मैक्सिमम लोगों के लिए मुझे यहाँ पर लग रहा है कि ये इंसान कोई फ्यूचर से आ रहा है और इस पर्सन को आप अभी तक नहीं जानते हो, नहीं पहचानते हो। ये इंसान एक ब्रांड न्यू इंसान है, ठीक है, जिनसे आप टेलीपैथिकली ज़रूर कनेक्टेड हैं। ये एनर्जी मैं आपको बता सकती हूँ, आप इनको महसूस कर सकते हो, ये आपको महसूस कर सकते हैं। वाह, ग्रेट। तो अब मैं कुछ कैरेक्टर्स के बारे में बता देती हूँ आपके SOULMATE के, ताकि आप जो है क्लैरिटी पा पाओ। ओके, आपको एक अंदाज़ा रहे, एक आइडिया रहे कि ये इंसान कौन है, कैसे होंगे या कैसे हैं, अगर आप प्रेजेंट में भी आपको लग रहा है कि कोई है, ठीक है। तो ये इंसान जो है एक लीब्रा या एक जेमिनाई हो सकते हैं, ठीक है, एरीज भी हो सकते हैं। तो चांसेस आर देयर कि ये इंसान जेमिनाई एक्सटेंडेड हो या एरीज एक्सटेंडेड हो या लीब्रा एक्सटेंडेड हो, या फिर चांसेस आर देयर कि आपका जो सेवेंथ हाउस का साइन है वो लीब्रा, जेमिनाई या एरीज में से हो। ज़रूरी नहीं है, बट कुछ लोगों के लिए पॉसिबिलिटीज़ है, ठीक है। और पहले पहले जब आप इस इंसान से मिलोगे आपको ऐसा लगेगा कि ये इस इंसान से रहकर आपको रेड फ्लैग्स मिल रहे हैं। रेड फ्लैग्स मतलब आप जब इनसे मिलोगे पहले पहले तो आपको ऐसा लगेगा कि ये इंसान आपके लिए है ही नहीं, ठीक है, ये इंसान गलत इंसान है या इनके साथ आपको कुछ सोचना ही नहीं चाहिए रोमांटिकली और इमोशनली। तो आपको पहले आप इस पर, इस पर्सन को पहले गलत समझ लोगे, ठीक है, ये चीज़ होगा। तीसरा यहाँ पर दिख रहा है कि ये इंसान रॉयल फैमिली से बिलोंग करेंगे, इनहेरिटेड बहुत होंगे, तो किसी डायनेस्टी से बिलोंग कर सकते हैं, ठीक है। ये एनर्जी यहाँ पर क्लियरली नज़र आ रही है। और यिन यांग की एनर्जी है, आप जैसे हो आपसे बहुत ज़्यादा ऑपोजिट ये इंसान होंगे, ठीक है। यस, सिमिलैरिटीज़ होंगी, लेकिन हाँ ज़्यादातर ऐसी एनर्जी होगी कि आप फेमिनिन ज़्यादा हो तो वो बहुत ज़्यादा मैस्कुलिन होंगे, आप मैस्कुलिन हो तो वो फेमिनिन होंगे, वाइस वर्सा, ऐसी वाली एनर्जीज हैं, ओके। और ये इंसान की जो आउटर अपीयरेंस है बहुत ज़्यादा एंजेलिक लुक हो सकता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा ग्रूम्ड, बहुत ज़्यादा एंजेलिक, बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट, ठीक है, बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट कम्प्लेक्शन इनका वीटिश होगा, मीडियम टू वीटिश, ठीक है, बहुत ज़्यादा फेयर एनर्जी नहीं है, बहुत ज़्यादा डार्क एनर्जी नहीं है, medium to whitish, but again सबके लिए नहीं, चेंज हो सकता है, ठीक है। ये इंसान एक कैंसेरियन भी हो सकते हैं और ये इंसान एक राइडर होंगे गाइस, ठीक है, बाइक राइडिंग का बहुत शौक होगा, कार राइडिंग का बहुत शौक होगा, हॉर्स राइडिंग का भी इस पर्सन का शौक हो सकता है, ओके। तो ये कुछ एनर्जी यहाँ पर दिख रही है। इस पर्सन की साइन लियो भी हो सकती है, या फिर सन आपके चार्ट में बहुत हेवीली हो सकता है, या फिर आपके SOULMATE के। तो चांसेस आर देयर कि आपके फिफ्थ हाउस में या सेवेंथ हाउस में, ठीक है, या फर्स्ट हाउस में भी सन होने के चांसेस हैं, सबके लिए नहीं, बट अगेन ओके। सो या ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स थे गाइज। तो अब कुछ कार्ड्स देख लेते हैं, लेट्स सी।
Okay, embrace through each other you find the missing pieces. तो आप दोनों एक दूसरे के मिसिंग पीसेस हैं गाइस, ठीक है। मतलब जब से आप दोनों ने जन्म लिया है तब से आप दोनों का हो सकता है कोई एक चीज़ खलती रहती है, कहीं ना कहीं एक एम्प्टीनेस सा है। भले ही एक इंसान हमेशा फुलफिल्ड होता है बट स्टिल आपको ऐसी वाइब आती है, आपके SOULMATE का से वाइब आती है कि कुछ तो मिसिंग है लाइफ में, सब कुछ होते हुए भी कुछ तो मिसिंग है। अगर आप दोनों अभी तक मिले नहीं हो लेकिन अलग-अलग लोगों के साथ रिलेशनशिप में रह चुके हो या रह रहे हो, तब भी हो सकता है कि आपको उस एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप से भी कभी फुलफिलमेंट नहीं मिलता, आपको तब भी लगता है कि कुछ एम्प्टीनेस है, ठीक है। रोमांटिकली किसी के साथ इन्वॉल्व हो लेकिन तब भी एम्प्टीनेस महसूस हो रही है। तो मिसिंग वाली पीसेस वाली एनर्जी है जहाँ पर मुझे यहाँ पर लग रहा है कि फेटेड कनेक्शन है, प्री डेस्टिन्ड कनेक्शन है, ठीक है। आप दोनों बने ही हो एक दूसरे के लिए। Uh, it is important right now to take a step back and spend some time alone instead of placing your focus on another. Now is the time to give to yourself. देखिए मुझे लग रहा है कि ये वक्त, ये जो वक्त है ना आप दोनों का सेल्फ इम्प्रूवमेंट का है, तो मुझे लगता है कि आपके SOULMATE भी अपने लाइफ में फोकस्ड है और आप भी अपने लाइफ में फोकस करने की कोशिश कर रहे हो, और अगर नहीं कर रहे हो तो अपने सेल्फ डेवलपमेंट में, अपने सेल्फ ग्रोथ में ज़रूर फोकस करें। थोड़ा सा प्यार मोहब्बत से टाइम को थोड़ा सा साइड में रखें और इन सारी चीज़ों में फोकस करें ताकि आप दोनों जल्दी मिल पाओ, क्योंकि यही वक्त है जहाँ पर मुझे लग रहा है कि आप दोनों ही आइसोलेटेड हो सकते हैं, आप अपने काम में व्यस्त या फिर आपके SOULMATE एटलीस्ट जो है लाइफ में अकेले हैं और अपने ही लाइफ को एनालाइज कर रहे हैं, इंटरप्रेट कर रहे हैं चीज़ों को, और जो है ना अपने लाइफ को बेहतर बनाने में लगे हैं, यूटिलाइज कर रहे हैं और अपने आप को और भी ज़्यादा समझ पा रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन से मुझे लग रहा है कि गुजर रहे हैं आप दोनों ही कहीं ना कहीं। सो गाइस ये थी आप लोग की रीडिंग। आई होप आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो please to like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय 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 टू।